अबार में स्राम जी का इनिशा में स्राम जी का मैं स्वादत करता हूं हम लोग मिले बहुत अच्छी बार चिती आज की समय में जब सब कुछ खतम हो रहा काफुर कुछ अब तक खतम हो गया प्रइबर्टाइजिशन के द्वरा नोकरियां गई शिछा भी हांसे निकल देए और 43 वाइस चांसलर से इस देख में उसमें क्यों एक यस्टी है 159 इस्ट्यूट अफ हार लजी और इस्ट्यूट अप एक्सेलिंशन उसमें से एक यस्टी डारेक्टर नहीं है तो सिछा से भी निकाल दिया गया गोवर्मेंट के जाब तो कम होई गया है और डेमोक्रेशी की जो स्ट्रेंथ होती थी तो कमजोर हो गई है अगर हम लोग एक नहीं होते हैं तो मेरा ख्याल है कि जिहास कभी माप नहीं करेगा और इस लोग सभा के चुनाओ के बाद हमें लड़ने का मौका भी नहीं देगा अब आगे चुनाओ होगा कि नहीं हो वर्न नेसर माने लक्सर का मतलब क्या है पर्लमेंटरी डेमोक्रिसी को खतम पर के पैसिदेंशन में क्यों सवड़ ही जीच सकते हैं और यसी यस्टी उबीसी माइनार्टी का कोई मतलब नहीं रपाएगा तो हम लोग एक होना चे मेरी अपील है कि चाहे और जो छोटे-छोटे संगठन है जो अहंकार खुद का अहंकार एगो है और अपने सैटिफरक्शन के लिए ही कर रहे हैं वो सारे हमारे हमारी कमजोरी बनने हैं पूरे देश में चार आदमी है तो दस आदमी संगठन खाड़ा कर देते हैं और पर आए एवियम के खिलाब हम लोग लड़े और अब लड़ने का भी मोका नहीं देगा तो मैसराम जी से और बीजिज जी से अभी मुलाकात की है तो हम लोगों ने सलाम मजबिरा करके उनीस फरवरी को जंतर मंतर नई दिल नहीं दिल लिए एवियम के खिला पुरे देश क कि लोग आये सभी लोग आये एक कामन मंच है किसी एक का नहीं है मैं यही कहूंगा और मुझे वड़ी खुशी दी वावन में इसराम जी से मिल करके इन्होंने समाज के लिए बहुत काल किया है बहुत जगाने का काल किया है लेकिन जगाने से ज्यादा जिस तरह से मीडिया देश में है मनवादी लिटरेचर प्रभाव और उनका असर वो हमारे समाजी का जागरिती का प्रयास है उसको भी छोटा करता चला जा रहा है तो मैं यही फिर से अपील करूंगा समाज से कि अब कम से कम हमकार यहों पछो और कुछ समाज के लिए भी देना सीखो दो पैसा साथियों आप सभी लोग जानते हैं कि कल हमने जंतर मंतर पर इवियम के विरोद में राश्टीयस तरका बड़ा आंदोलन किया महामौर्चा निकाला और उस महामौर्चा में 32 राज्यों के लोग उपस्तिते और जरता को इखटा करने का भेज भर में हमने अभियान चला रखा है और अभी हम लोग उधित राज जी के घर में आये हैं और उधित राज जी के साथ मिलकर फिर A.C.S.T.O.V.C. और माइनरिटी के जो तमाम नितरूत्व करता है मासेश के साथ साथ नितरूत्व करताओं को भी इखटा करने की जरूरत है और निखटा करने के लिए हम लोग पहल कर रहे हैं तो 19 फरवजी को E.V.M. हटाओ एक बड़ा और अंदोलन होने वाला है उस अंदोलन में भी हम सारे देजबर से लोगों को निखटा करने के लिए अपील करते हैं और इखटा करने के लिए सारे देजबर से लोगों को दाने की कोशिश करेंगे इस मुखे पर मैं इतना ही कहना चाहता हूँ हमें बहुत खुशी है कि गुदित राज की और हम अब आने वाले समय में समाज की लड़ाई मिल जुलकर लड़ेंगे शुक्रियाज जैदेव